राजस्तान के सभी परिवार जनों को मेरा राम राम विख्षित भारत विख्षित राजस्तान इस महत्मुन कारकम में इस समय राजस्तान की हर विदान सबाद से लाखों साथ ही जुड़े हुए हैं मैं आप सभी का अभिनंदन करता हूँ और मैं मुख्यमंत्री जी को भी बढ़ाई देता हूँ कि उन्होंने टक्नोलोजी का इतना शांदार उप्योग करके जन जन तक पहुंचाने का मुझे अउसर दिया है कुछ दिन पहले फ्रांस के राश्पती जी का आपने जैपूर में जो स्वागत सत्कार किया उसकी गुंज पूरे भारत में इतना ही नहीं पूरे फ्रांस में भी उसकी गुंज रही है और यही तो राजस्थान के लोगों की खासियत है हमारे राजस्थान के भाई भेंज जिस पर प्रेम लुटाते हैं कोई कसर बाकी नहीं चोड़ते मुझे आध है जब विदान सभाज चुनाव के समय में राजस्थान आता था तो आप किस तरह हमें आशिरवाद देने के लिए उमड़ पड़ते थे आप सभी ने मोदी की गारंटी पर विश्वास किया आप सभी ने डबल इंजिन की सरकार बनाई और आप देखिए राजस्थान की डबल इंजिन सरकार ने कितनी तेजी से काम कुरना शुरू कर दिया है आज राजस्थान के विकास के लिए करिब सत्तरा हजार करोड रुपिय के प्रोजेक्ट का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है ये प्रोजेक्ट रेल, रोड, सावरूर्जा, पानी और ल्पिजी जैसे विकास कारेकरमों से जुड़े हैं ये परियोजनाएं राजस्तान के हज्जारों युवाओं को रोजगार देने वाली हैं मैं इन प्रोजेक्ट के लिए राजस्तान के सभी साथियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं भाईयों और बहनों आपको याद होगा लाल किले से मैंने कहा था यही समय है सही समय है आजादी के बाद आज भारत के पास इस्वर्निम कालखंड आया है भारत के पास वो अवसर आया है जब वो दस साल पहले की निराशा को छोड़कर अब पूरे आत्मविश्वात से आगे बढ़ रहा है आप याद कीजिए 2014 से पहले देश में क्या बाते चल रही थी क्या सुनाई दे रहा था अखबारों में क्या पढ़ने को मिलता था तब पूरे देश में होने वाले बड़े बड़े गोटालों की चर्चा ही रहती थी तब आए दिन होने वाले बम धमाकों की चर्चा होती थी देश के लोग सोचते थे कि हमारा क्या होगा देश का क्या होगा जैसे तैसे जीवन निकल जाएं जैसे तैसे नोकरी बच जाएं कॉंगरेस के राज में चारों तरफ तब यही माहोल था और आज हम क्या बात कर रहे हैं किस लक्ष की बात कर रहे हैं आज हम विक्सित भारत की विक्सित राजस्थान की बात कर रहे हैं आज हम बड़े सपने देख रहे हैं बड़े संकल्प ले रहे हैं और उन्हें पाने के लिए तन मन से जुटे हैं जब मैं विक्सित भारत की बात करता हूं तो ये केवल शब्द भर नहीं हैं ये केवल भाव भर नहीं हैं ये हर परिवार का जीवन समृद्ध बनाने का अभ्यान है ये गरीवी को जड़ से मिटाने का अभ्यान है ये युवाओं के लिए अच्छे रोजगार बनाने का अभ्यान है ये देश में आधूनिक सुविधाय बनाने का अभ्यान है मैं कल रात में ही विदेश यात्रा से लोटा हूं ये ये और कतर के बड़े-बड़े रेताओं से मेरी मिलाकात हुई है आज बेभी भारत में हो रही प्रगति को लेकर चकित है आज उनको भी भरोसा हो रहा है कि भारत जैसा विशाल देश बड़े सपने देख सकता है इतना ही नहीं उन्हे पूरा भी कर सकता है भाई और भेनों विक्सित भारत के लिए विक्सित राजस्थान का निर्माण बहुत जरूरी है और विक्सित राजस्थान के लिए रेल, रोड, बिजली, पानी जैसी महत्वपूर्ण सुविधाओं का तेज विकाद होना जरूरी है जब यह सुविधाओं बनेगी तब किसान पशुपालक को लाभ होगा राजस्थान में उद्योग आएंगे फैक्टरियां लगेगी परियटन बढ़ेगा अधिक निवेश आएगा तो स्वाभाविक है जादा से जादा नोकरियां भी आएगी जब सडके बनती है रेल लाइन बिच्टी है रेल वेश्टेशन बनते है जब गरीवों के घर बनते है जब पानी और गैस की पाइपलाइन बिच्टी है तब निर्मान से जुड़े हर बिजनेस में रोजगार बढ़ता है तब ट्रांस्पोर्ट से जुड़े साथियों को रोजगार मिलता है इसलिए इस वर्ष के केंद्रिय बजेट में भी हमने आइतिहासिक ग्यारा लाग करोड रुप्य इंफ्रास्ट्रक्टर के लिए रखे हैं एक कॉंग्रेस सरकार के समय से छे गुना ज़्यादा है जब ये पैसा खर्ट होगा तो राजस्थान के सिमेंट पत्थर सिरेमिक ऐसे हर उद्योग को लाब होगा भाई और बहनों बीते दस वर्षों में राजस्थान में गाउं की सडके हो या फिर नेशनल हाईवे और एक्सप्रेस वे आपने देखा हुआ अभूत पुर्वन निवेश किया गया है आज राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट के समूदरी तड़ से ले करके पंजाब तक चौड़े और आदुरिक हाईवे से जुड़ रहा है आज जिन सडकों का सिलान न्यास और लोकारपन हुआ है उनसे कोटा, उदैपूर, टौंक, सवाई माध्वपूर, बुंदी, अजमेर, भिलवाडा और चित्तोड़ घड की कनेक्टिविटी बहतर होगी यही नहीं इन सडकों से हरियाना, गुजरात, महाराष्टर और दिल्ली से कनेक्टिविटी भी ससकत होगी आज भी यहां रेलिवे के विद्धूती करण से लेकर मरम्मत तक के अनेक प्रोजेक्ट्स का लोकारपन हुआ है बांदी कुई से आगरा फोर्ट, रेलिवे लाइन के दोहरी करण का काम पूरा होने के बाद महदीपूर, बालाजी और आगरा आना, जाना और आसान हो जाएगा जैपूर में खाती पूरा स्टेशन के शुरू होने से अब ज्यादा ट्रेने चल पाएगी इसमें यात्रियों को बहुत सुवीदा होगी साथियों, कॉंग्रेस के साथ एक बहुत बड़ी समस्या ये है कि वो दुर्गामी सोच के साथ सकारत मग नीतिया नहीं बना सकती कॉंग्रेस न भविश्य को भाप सकती है और ना ही भविश्य के लिए उसके पास कोई रोड मैप है कॉंग्रेस की इसी सोच की वज़़ से भारत अपनी बिजली ववस्ता को लेकर बदनाम रहता था कॉंग्रेस के दौर में बिजली की कमी के कारण पूरे देश में कई कई गंटों तक अंदेरा हो जाता था जब बिजली आती भी थी तो बहुत कम समय के लिए आती थी करोडों गरिब परिवारों के घर में तो बिजली कनेक्शन ही नहीं था साथियों बिजली के अभाव में कोई भी देश विक्षित नहीं हो सकता और कॉंग्रेस जिस रप्तार से इस चनोती पर काम कर रही थी उससे बिजली समस्या ठीक होने में कई दसक लग जाते हमने सरकार में आने के बाद देश को बिजली की चनोतियों से निकालने पर ध्यान दिया हमने नीतियां बनाई निर्णे लिये हमने सावर उर्जा जैसे बिजली उत्पादन के नए नए सेक्टर्स पर जोड दिया और आज देखिए हालात बिलकुल बदल गए हैं आज भारत सावर उर्जा सोलार एनरजी से बिजली पैदा करने के मामले में दुनिया में अग्रणी देशों में आ चुका है हमारे राजस्तान पर सूर्य देव की असिम कुर्पा है इसलिए राजस्तान को बिजली उत्पादन के मामले में आत्मनिर भर बनाने के लिए डबल इंजिन सरकार तेजी से काम कर रही है आज यहां एक सोलर पावर प्लांट का लोकारपन और दो प्लांट का सिलान्यास हुआ है इन प्रोजेक्ट से बिजली तो मिलेगी ही हजारों नव जवानों को रोजगार भी मिलेगा साथियों भाजपा सरकार का प्रयास है हर परिवार अपने घर पर सोर उर्जा पैदा करें सोलार एनर्जी पैदा करें और अतिरिक्त बिजली बेच कर कमाई भी करें इसके लिए केंद्र की बीजेपी सरकार ने एक और बड़ी और बहुत ही महत्वपुन योजना की शुरुबात की है ये योजना है पी एम सूर्य घर पी एम सूर्य घर इसका मतलब है मुप्त बिजली योजना इसके तहत सरकार की तैयारी हर मेहने तीन सो यूनिट तक मुप्त बिजली का इंतजाम करने की है इस योजना के तहत शुरुवात में देजबर के एक करोड परिवारों को जोड़ा जाएगा केंदर सरकार छत पर सोलार पैनल लगाने के लिए हर परिवार के बैंक खाते में सीधे मदद बेजेगी और इस पर 75,000 करोड रुपे खर्च किये जाएंगे इसका सबसे अधिक लाप मद्यमबर्ग और निम्न मद्यमबर्ग परिवारों को होने वाला है उनकी घर की बिजली मुप्त हो जाएगी सोलर पैनल लगाने के लिए बैंकों से सस्ता और आसान रण भी दिलाए जाएगा मुझे बताया गया है कि राजस्तान सरकार ने भी पांच लाख घरों में सोलर पैनल लगाने की योजना बनाई है यह दिखाता है कि दबल इंजिन सरकार गरीप और मध्धंबर का खर्च कम करने के लिए कितना काम कर रही है साथियों विक्सीज भारत बनाने के लिए हम देश के चार वर्गों को मजबूत बनाने में जुटे हैं यह वर्ग हैं युवा, महिला, किसान और गरीब हमारे लिए यही चार सबसे बड़ी जातियां है मुझे खुशी है कि इन वर्गों के यह ससक्ति करन के लिए मोधी ने जो गारंटी दी थी उने डबल इंजिन सरकार पूरा कर रही है अपने पहले बजेट में ही राजस्तान की भाजपा सरकार ने युवाओं के लिए सत्तर हजार भरतियां निकाली है आप पिछली सरकार के दोरान बार बार जो पेपर लिख होते थे न पेपर लिख से लगातार परेशान रहे हैं इसकी जाच के लिए राजस्तान में भाजपा सरकार बनते ही जाच के लिए साइटी बना दी गई है पेपर लिख करने वालों के खिलाब केंदर सरकार ने अभी पार्लामेंट में कुछी दिन पहले ही एक कड़ा कानून बनाया है मजबुत कानून बनाया है इस कानून के बनने के बाद पेपर लीक माफिया गलत काम करने से पहले सौ बार सोचेगा साथियों राजस्थान भाजपा ने गरीब परिवार की बहनों को चार सो पचास रुपिये में गैस सिलिंडर देने की गारंटी दी थी इस गारंटी को भी पूरा किया जा चुका है इससे राजस्थान की लाखो बहनों को लाब मिल रहा है पिछली सरकार के दोरां जल जीवन मीशन में हुए गोटालों का राजस्थान को बहुत नुक्षान हुआ है अब इस पर तेजी से काम शुरू हो चुका है आज भी हर गर जल पहुँचाने के लिए अनेक परियोजनाएं राजस्थान को मिली है राजस्थान के किसानों को पी एम किसान सनमान निदी के तहट छे हजार रुपिये पहले से मिल रहे थे अब बीजेपी सरकार ने वहाँ इसमें दो हजार रुपिये की बढ़ोतरी और कर दी है हर ख्षेत्र में हम एक एक करके अपने वाइदे पूरे कर रहे हैं हम अपनी गारंटियों के प्रति गंबीर हैं इसलिए तो लोग कहते हैं मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों मोदी की कोशिद है कि हर लाभार्ति तक तेजी से उसका हक पहुँचे कोई भी बंचित न रहे इसलिए ही हमने विख्षिद भारत संकल्प यात्रा भी शुरू की थी राजस्थान के करोड़ों साथियों ने इस यात्रा में हिस्सा लिया है इस दोरान करीब पौने तीन करोड़ साथियों की मुप्त स्वास्त जाच हुई सिर्फ एक महने में ही राजस्थान में एक करोड़ नए आईश्मान कार बने हैं पंद्रा लाग किसान लाभार्तियों ने किसान क्रेडिट कार्ड के लिए रेजिस्ट्रेशन किया पी एम किसान सम्मान निदी उजना के लिए भी लगबग साड़े छे लाग किसान साथियों ने आवेदन किया है अब इनके बैंक खातों में भी हजारों रुपी आने वाले हैं इस यात्रा के दोरान करीब आठ लाग बहनों ने उज्वला गैस कनेक्शन के लिए पंजी करण भी किया है इन में से सबाद दो लाग कनेक्शन जारी भी हो चुके है अब इन बहनों को भी चार सो पचास रुपीय का सेलेंडर मिलना शुरू हो चुका है इतना ही नहीं दो दो लाग रुपीय की जो बिमा योजना है उनसे भी राजस्तान के लगभग सोला लाग साथी जुड़े हैं साथियों जब मोदी आपको दी गई ऐसी गारंटिया पुरी करती है तो कुछ लोगों की निंद वुड़ जाती है आप कॉंग्रेस की स्थिती देख रहे हैं आपने हाल में कॉंग्रेस को सबक सिखाया है लेकिन यह मानते ही नहीं आज भी इनका एक एजेंडा है मोदी को गाली दो जो भी मोदी को जितनी जादा गाली दे सकता है उसे Congress उतना ही जोर से गले लगाती है यह विक्सित भारत का नाम तक नहीं लेते क्योंकि मोदी इसके लिए काम कर रहा है ये Made in India से बचते है क्योंकि मोदी इसे बढ़ावा देता है ये vocal for local नहीं बोलते क्योंकि मोदी इसके लिए आगरह करता है जब भारत पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बनता है तो पूरे देश को खुशी होती है लेकिन कॉंग्रेस के लोगों को खुशी नहीं होती जब मोधी कहता है कि अगले कारकाल में भारत दुनिया की तीसरे नंबर की ताकत बनेगा तब भी पुरा देश आत्मे विश्वा से भर दाता है लेकिन कॉंग्रेस के लोग इसमें भी निराशा ढूमते हैं मोधी कुछ भी करे ये उसका उल्टा कहेंगे उल्टा करेंगे चाहे इसमें देश का भारी नुक्षानी क्यों न हो कॉंग्रेस के पास एक ही एजंडा है मोधी विरोध गोर मोधी विरोध मोधी के विरोध में ये ऐसी ऐसी बाते फैलाते हैं जिससे समाज बढ़ जाएं जब कोई पार्टी परिवारबाद के वंशबाद के गोर कुछ चकर में फस जाती हैं तो उसके साथ ऐसा ही होता है आज हर कोई कॉंग्रेस का साथ छोड रहा है सिर्फ एक परिवारी ही बहां दिखता है हैसी राजनिती युवा भारत को बिलकुल प्रेरित नहीं करती विशेश रुप से देश का फर्स टाइम बोटर जिसके सपने बड़े हैं जिसके आकांच्छाए बड़ी हैं जो विक्सीद भारत के विजन के साथ खड़ा है विक्सीद राजस्तान विक्सीद भारत का रोड में ऐसे हर फर्स टाइम बोटर के लिए हैं इसलिए आज कल पूरे देश में एक चर्चा बहुत जोर से हो रही है लोग कह रहे हैं अपकी बार NDA 400 पार मुझे विश्वास है कि राजस्तान भी मोदी की गारंटी पर अपना विश्वास और मजबूत करेगा एक बार फिर आप सभी को विकास कारियों के लिए बहुत बहुत बढ़ाई बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बढ़ाई झाल झाल